तमस्का दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेस हुर मत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं सबसे पहले सीमा जी अंतिममाला जी और भरत को मार्गÓ आप लोग measurements है पिछले वीडियो में गुरु गुविन सिंह तकी बात की थी आज की वीडियो में दीति काल का प्रकरण तीन चल रहा है इसमें हम स्रीधरिया मुझलीधर की बात करने जाएं यह प्रयाद के रहने वाले थे इन्होंने कई पुस्तके लिखी और बहुत सी फुर्कल कविताय बनाई संगीत की पुस्तक, नाईका भेद, जैन मुनियों के चरित काव्य, क्रश्न कर लीला के फुर्कल, पध्य चित्र काव्य, इत्याति के अत्रिक तेन्होंने जंग नमा न किसी एसे राजा को ऐसे बात्सा गो जो जन प्रिये हूं, उसको लेकर आपने अपना काव्य बनाया है तो उसकी लोग प्रियता ज्यादा होती है क्योंकि वो जन के जल्दी से लोगों को परसंद आ जाता है, क्योंकि उनकी भी भापनाव की अभिएक्ट्ट, उसकाव्य मे जो भी इतिहास के विद्याति होंगे या जो भी तियारी में जिन्होंने इतिहास पड़ी होगी वो ये जान रहे होंगे कि ये दोनों ही बादसा बास्ता में इस योग्य नहीं थे कि लोगों के प्रिये बन पाते या लोग इनके प्रबंध काव्य को भी पसंद करते हैं इसी लिए सायद इनका ये जंग नामा उत्मा प्रसिद नहीं हुआ ये गरंतकासी नागरी प्रचानी सभादवारा प्रकासिद हो चुगा है इस छोटी सी पुस्तक में सेना की चड़ाई साथ समानादी का कवित सवईये में अच्छा वर्णन है इनका कविता काल समद सत्रा सो सरसट के आसपास माना जा सकता है जंग नामा के कवित नीचे दिये जाता है मतलब इनोंने लिखा अच्छा है लेकिन इनके जो नायक हैं उसमें थोड़ी सी सायद समस्या रह गई है चलिए इत गल जाती चड़ेव पकरुस यार साह उत मौज दीन करी भाटी भट भारती तोप की डकारन की बीर हर कारनी सो डोसे की धुकारनी धमक उठी धरती श्रीधार नबाब फरजंद खा सुरन्ज जुडे जोगनी अगाई जुग जुगन की बरती हर यो हरौल भील गोल पे परी हिरतू ना कर तो हरौली तो हरौली भीर बरती चलिए इनका जंग नामा याद रखिएगा बांकी आपसे इसमें बहुत ज्यादा कुछ विसेश पूछा नहीं जाएगा आयोग कोई नहीं का जा सकता है, पूछ तो वो खुछ भी सकता है लेकिन 테리 हम सामानेता बात करें तो इसमें सामानेता और कुछ पूछने की गूंजाइस नहीं रहती है उसके बाद हम बात करते हैं लाल कभी की इनका नाम गोरे लाल पुरोहित था ठीक है नाम ध्यान रखेगा इनका नाम गोरे लाल पुरोहित था और ये मौव बुंदेल खंड के रहने वाले थे इन्होंने प्रसित महाराच छत्र साल की आगया से उनके जीवन चरित दोहों चौपाईयों में बड़े भ्याओरे की साथ फ़र्मन किया है इस पुस्तकाले में छत्र साल का संबत 1664 तक का ही बृत्तान पाया है इससे अनुमान होता है कि या तो ये ग्रंद अदूरा ही मिला है अथ्वा लालकवी का परलोग वाज छत्र साल से पूर्व ही हो गया जो कुछ हो इतिहास की दर्ष्टी से छत्र प्रकास बड़े ही महात्व की पुस्तक है इसमें सब घटनाएं सच्ची और सारे ब्योरे ठीक ठीक दिये हैं इसमें वर्नित घटनाएं संबत आदी एतिहासी खोज के अनुसार ठीक हैं यहां तक कि जिस युद्ध में छत्र साल को भागना पड़ा है उसका भी स्पष्ट उल्लेग है इसलिए ये मात्व का भी हो गया इस ग्रंथ यह ग्रंथ नागरी प्रचारनी सभादवारा प्रकासित हो चुका है ग्रंथ की रचना प्रोण और काव्य गोण युक्त है लाल कभी की प्रबंध पड़ता पूरी है संबंध का निर्वाह भी अच्छा है और वर्णन विस्तार के लिए मार में किस सलोगा चुनाओगी बस तो परिगरण द्वारा वर्णनों का अरुचकर विस्तार बहुत कम मिलता है सारांस ये है कि लाल कभी का सा प्रबंध कौसल हिंदी के कुछ किने चुने कभीयों में ही पाया जाता है सब्द वैचेत्र और चमतकार के फेर में इन्होंने कृत्तिमता कहीं नहीं आने दिये भावों का उत्तर्स जहां दिखाना हुआ है वहाँ भी कभी सीधी और स्वाभावी कुप्तियों का ही समावेश किया है ना तो कल्पना के उड़ान भरी दिखाई है और ना ही उहा की जटलता है देश की दसा की और और भी कभी का पूरा ध्यान उन्होंने हर चीज के साथ ने उस समय के जो देश की दसा है उसका भी पूरा ध्यान दिया है सिवा जी का जो वीर व्रत था वही छत्र साल का भी था छत्र साल का जो भत्ति भाफ सिवा जी पर कभी ने दिखाया है तथा दोनों का सम्मिलन का जो ग्रत सिखीचा है दोनों इस समंद में ध्यान देने योग्य है 6 साल प्रकास में लालकवी ने बुंदेल बंस की उत्वत दि चंपत राए की विजय व्रत्तान उनके उत्योग और पराक्रम चंपत राए की अंतिम दिनों में उनके राज्य का उत्वार फिर प्रम्सा विजय पर विजय प्राप्त करते हुए मुगलों का ना को दम करना इत्यादी बातों का विस्तार से बढ़ना किया काप्य और इत्यास दोनों की इद्रस्टी से यह ग्रंथ हिंदी में अपने डंका अनूठ है इसलिए अच्छे से याद रखिएगा लाल कभी का एक और गरंथ विश्नु विलास है जिसमें ब़र्वेचंद में नाई का भेड कहा गया है ज्यादा तर जहां विलास सब्दा आ जाता है वहाँ पे आपको इसके विसे में ज्यादा कन्फिूजन नहीं रह जाता है पर इस कभी की गियती का इस्तंब छट्र प्रकास ही ज़िए ज्यादा पूछा नहीं जाएगा विश्नु गिलास पर ध्यान रखेगा आप छट्र प्रकास के नीचे कुछ पद्य उद्दित किये जाते हैं छट्र साल प्रसंसा पूछे नहीं जाते हैं लेकिन आयों का कुछ कहां नहीं जा सकता है लेकिन पहले आप माध्वकूर्ण चीजें ही त्यार करेंगे फिरे सोर बढ़िएगा लखत पुरुस लख्छन सब जाने सद कभी कभी सुनत रस्पागे रुचिसो लखत तुरंग कोजोनी के चौंक चौंक सब दिस्वी उठे सुबा खान खुमान अब दो धाबे कौन पर छट्र साल बरबलवान यह छट्र साल की प्रसंसा की है अब युद्ध कभरणन देख लीजिए छट्र साल हाणा तह आयो भयो हरोल बजाय नगारो दोरी देश मुगलन के मारो एक आनी सिवराज निबाही आठ पात साही जख जूरे काटी कटक किरवान बल बांटी चम्बुकिन देख ठाटी युद्ध एहरी तिसो बांटी धारनी धार लेख चहु और सो सूबन गोईरो पजरे सहर साही के बांके कबहु प्रकट युद्ध में हां के बानन बरा की गयंदन फोरे कबहु को उमरी अचानक आवे कबहु हां की हरोलन गूपी कबहु देश दौरी के चली अब बात कर लेते हैं घनानंद की बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एक एक पंक्ति को ध्यान से सुनेगा की देखे पढ़ने को तो हम जो साहिति के विद्याति हैं उनके सामने पूरा एक महासागर है पढ़ने के लिए अगर सुखली की किताब कोई कह दिया जाए तो यह भी अपने आपने महासागर ही है लेकिन हमें यह ध्यान यह देना है कि पहले जो जादा महात्रुकून ठीक है? अलग-いलग प्रश्णों के घोज में या जो प्रश्ण कं पूछे जाते या जिनकी संक्या बहुत कं होती है उनकी खोज में हमें तब ही पढदना चाहीए जब हमारे सामाने तह पूछे जाने वाले प्रेश्ण, जो जिनकी परसेंटेज होती है ऐटी से याइंट कि ये साख्षात रसमोर्दी और ब्रजभासा कादी के प्रिधान इस्तंबों में इनका चन संबत 1746 के लगभग हुआ था और ये संबत 1796 में नादिर साही में मारे गयते नादिर साही में मारे गयते हैं मतलब नादिर साह के आक्रमण में मारे गयते हैं ये जाती के कायस्त और दिल्ली के बात्साह मुहम्मद साह के मीर मुंसी थे कहते हैं कि एक दिन दर्वार में कुछ अक्प्रियों ने बाथसा से कहा कि मीर साहब गाते बहुत अच्छा है बाथसा से इन्होंने बहुत टालमटोल किया जब बाथसा ने इसे गाने को कहा तो इन्होंने बहुत टालमटोल किया इस पर कुछ लोगों ने कहा कि ये इस तरह नहीं गाएंगे यद इनकी प्रेमिका सुजान नाम की वैस्चिया कहे तब गाएंगे वैस्चिया बुलाई गई उन्होंने उसकी ओर मुँ और बात्सा की ओर पीट करके ऐसा गाना गाया कि सब लोग तनमय हो दो बात्सा इनके गाने पर चितना खुष हुए उतना ही बेदभी पर नाराज उसने इन्हें सहर से निकाल दिया जब ये चलने लगे तब सुजान से भी साथ चलने को कहा पर वे नहीं गई इस पर इन्हें विराग उत्पन हो गया और ये ब्रंदा बन जाकर निमबार्क संप्र संप्रुदाय में वैश्नव हो गए त्यान रखेगा घनानंध निमबार्क संप्रुदाय में वैश्नव हुए थे और वही पूरी पूर्ण विरक्त भाव से रहने लगे थे व्रंदा बन भूमी का प्रेम इनके कवित सिछ लगता है इनके पूरे नहीं पढ़ेंगे बहु गुरनी बतायो राथा मोहन हुगायो सदा सुखद सुखायो प्रंदा बन गाड़े गई ही रे अदबुद अभुद मही मंडन परे ते बरे जीवन को लाहु खाह क्यों हता ही ले ही रे आनंद को घन चायो रहत नेरंतर ही सरस सुदेश जो पपी हा पन वैही रे जमुना के तीर के लिको हल कोला हल भीर ऐसी पावन बुलेने पे पतित परी रही रही रहे संबत 1796 में जब नादि साही की सेना के सिपाई मठुरा तका पहुंचे तब कुछ लोगों ने उनसे कह दिया कि बृंदाबं में वाथसा का एक मेर मुनसी रहता है उसके पास बहुत सा माल होगा तो क्या हुआ सिपाईयों नहीं नहीं आगे रहा और जर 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 का मतलब होता है धन ठीक है आपने सुना होगा ज्यादा तर ये लोगों को कहते हैं कि जर जुरू और जमीन ज्यादा तर लड़ाईयों के कारण होते हैं तो मैं यहां पर उसका हावत को नहीं बता रही हूं मैं सिर्फ आपको बता रही हूं जर का मतलब भनूता है जर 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 कहका चिलाने लगे तो भनानंद जी ने सब्द को उलट कर रज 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 कहके तीन मुठी व्रंदावन की धूल उनके फेंक दी उनके पास इसके कोद में आकर इनका हाथ काट ड़णा समझे कहते हैं कि मXT समें इन्होंने अपने रत्त रत्त से ये कवित लिखा था यह चान को कहीं कहीं आवत छबीले मन भावन को गहीं गहीं राकती ही देदे सनमान को जूटी बतियानी को पत्यानी ते उदास हम होएके अपना घेरति घन आनन्द निधान को अधर लगें आनि कर के पयान प्रान चाहत चलन ये संदे सोले सुचान के घन नन्द के इतने ग्रंथों का पता लगता है सुजान सागर, बिरह लीला, कोक सागर, रसकेलिवल्ली और रपातन इसके अप्रिक इनके कवित समये के फुटकल संग्रे डेर सो से लेकर सवा चार सो कवित्तों तक मिलते ही क्रश्ण संबन्दिन का इस बहुत बड़ा ग्रंथ छत्रापुर के राज गुस्तकाले में है जिसमें प्रिया प्रसाथ, ब्रजवेभाद, योग बेली, क्रिपा करंद निवंद, गीरी गाथा, भावना प्रतास, गोकुल को बिनोद, धाम चमतकार, प्रश्ण कौमुदी, नाम माधुरी, व्रंदावन मुद्रा, प्रेम पत्रिका, रस बसंतित्यादी अनेक ब्रजवासा में है, पर चंद फार्शीओंके, ध्यान रख्येदा, इनके बिरेल लेला तु ब्रजवासा में है, लिकन उसमें छंद फार्शीक प्रियोग नहीं है, इनकी से विसुद्द सरस और सक्तिसालिनी ब्रशवासा लिखने में और कोई कभी समर्थ नहीं हुआ, विसुद्धता के साथ प्राडता और महधुर भी अपूर रहे हैं। विप्रलम्ब श्रंगार ही अधिकतर इन्होंने लिखा है। चुकि यह अपनी वैश्याती उन्होंने छोड़ दिया था तो ज्यादो तर इन्होंने वियोग श्रंगार का ही बर्णन किया है। यह वियोग श्रंगार के प्रधान मुक्तक कभी है। प्रेम की पीर को लेकर इनकी बाड़ी का अप्राबदुर भाव हुआ है। प्रेम मार्ग का ऐसा प्रमीर और धीर पतिक तथा जबादानी का दावा ऐसा दावा रखने वाला प्रजभासा में दूसरा कभी नहीं हुआ है। प्रेम मार्ग का ऐसा प्रबीर और धीर पतिक तथा जबादानी का दावा रखने वाला ऐसा प्रजभासा में दूसरा कभी नहीं हुआ है। अता हम इनके संबंद में नेम लिखे उपती बहुत ही संगत लगती है। नेही महा ब्रजभासा प्रबीन और सुन्दर ताहु के भेद को जाने। योग भी योग की रीती में कोवित भावना भेद स्वरूप कोठाने। चाह के रंग में भीजो ही हो बिछूरे मेले प्रीतम संतिना माने। भासा प्रबीन सुछंद सादा रह सोधन जूं के कवित बखान। इन्होंने अपनी कविताओं में बराबर सुजान को संबोधन किया है जो श्रंगार में नायक के लिए और भक्ति भाव में भगवान क्रश्ट के लिए प्रेवत मानना चाहिए। या आप स्विर्श्ट के लिए सुजान कहा गया है नायक या इनकी नायका ठी उनके लिए और अगर भक्ति भाव्णा की बात की जाये तो उसमें प्रेष्ट के लिए सुजान सब्दोद को प्रयोग किया हुआ या प्रयुक्त मानना चाहिए, कहते हैं कि इन्हें अपनी पूर्व प्रयसी है, सुजान का नाम इतना प्रय था कि विरक्त होने पर भी उन्होंने उसे नहीं छोड़ा, यद्यपी अपने पिछले जीवन में धनानंद विरक्त भक्त के रूप में रंदा बन जा रहे थे, पर इन्की अधिछांस कविता, भक्ति भाग के कोड़ी में नहीं आएंगी, शरिंगार की ही कहीं जाएंगी, लौकिक प्रेम की दिख्षा पाकर ही पीछे भग्वत प्रेम में इन्व हुए, कविता इनकी भाव-बक्ष प्रदान, मतलब इनकी कविता में भाव-बक्ष रूप छटा का वर्णन इनों ने किया है वहां भी उसके प्रभाव का ही वर्णन मुख्य में। इनकी बाणी की प्रभषि अंतरब्रद्न निरूपन की और विसेश रहने की कारण वहयात निरूपन रंचना कम मिलती है, मतलब इनोंने अंतरब्रद्त की और ज्यादा निर उपड़ किया है बाहे करें भोली के उत्सव मार्ग में नायक नाइका की भेंट उनकी रमड़ी ये चेस्टाएं आधिकवर्णन के रूप में ही वे पाई जाती है सइयों कभी कई कई वाय वर्णन बिलता है पर उसमें प्रधानता बाहरी व्यापारों की चेस्टाओं की नहीं है हृदय के उल्लास और लींता की है प्रेम की दसा की बिंजना ही इनका अपना छेतर है प्रेम की पूर अंतर दसा और उध्धाटन जैसा इनमें है वैसा हिंदी के आनिस्रंगाली कभियों में नहीं इस दसा का पहला स्वरूप है हिर्दय या प्रेम का अधिपत्य और बुद्धी का अधिनपत्य जैसा की धनानंद ने कहा है। रीजी सुजान सच्छी पटरानी बच्छी पुद्ध बापूरी हवे करी दासी जहां पे बुद्धी को दासी बना दिया जाता है और प्रेम को सारे अधिकार प्रेमियों की मनोब्रती इस प्रकार की होती है कि वे प्रिये की कोई साधारा चेस्टा भी देखतर उसे अपनी और जुकाव मान लिया करते हैं और फूले फितने हैं इसका कैसा सुन्दर आभास कभी ने नाई का कि इस बचल वारा दिया है जो मन को संबोधित कर भी कहां दिया रूची के वे राजा जान पियारे हैं आनंद घर पोत कहा हेरे रंग मान लीनो मेलो सो कभियों कि इसी अंतर द्रश्ट की ओर लक्ष करके एक प्रसेत मनस्त वेस्ता ने कहा है कि भावों या मनों विकारों का स्वरूप परिचे के लिए तक क्यों कि बाढ़नी का अणनी सिलन जितना उपयोगी है उतना मनों विज्ञानियों का निरूपर नहीं कूट से बन सकत कि भावों या मनों विकारों के स्वरूप का परिचे के लिए कभियों की बाढ़ी का अनुसीलन जितना उपयोगी है उतना मनों विज्ञानियों का निरूपर नहीं प्रेम की अनिर्वचनियता का आभास खना नंद के विरोधा वासों के द्वारा दिया है उनका विरोध मूलक बैचेत्रिक की प्रवत्ति के कारण यही समझना चाहिए जढ़्ियों ने सईयोग और वियोग दोनों पक्छों खोलिया है पर वियोग की अंतरदसाओं की द्रश्टी अधिक है इसी से इनके वियोग संबंदी पद्य प्रसित हैं वियोग कॉर्णन में अधिकतर अंतर ब्रत्तात्म निरूपक हैं। भायात निरूपक नहीं। घनानन्ध ने तो ना तो बिहारी की तरह विरयताप को बाहरी माप से मापा हैं। और ना बाहरी उचल कोद दिखाई है, जो कुछ हलचल है विभीतर की है, बाहर से यह वियोक्स प्रसांत और गंभीर है, ना उनमें करवटे बदलना है, ना सेज का आग की तरह तपना है, ना उचल उचल कर भागना है, उनकी मौनमधी पुकार है, मौनमधी पुकार है यह, दाना नजीची की सब्द इंपॉर्टन भी याद एकिरा, यह निस संकोच कहा जा सकता है, कि भासा का जैसा अच्छू कदिकार इनका था, वैसा किसी और कभी का नहीं, भासा मानो, इनके हिर्दय के साथ जोड़कर ऐसी वस वर्तनी हो गई, कि यह उसे अपनी अनूठी भा भंगेमा के साथ साथ, जिस रूप में चाते थे, उसी रूप में मोड लेते थे, यह इनकी भासा की बात हो रहे हैं, विसेस्ता है, इसलिए पंक्या महत्वपोर्ण है, इनके हिर्दय का योग पाकर, भासा की नूतन गतिवी दिखा अभ्यास हुआ, और वो पहले से अधि बलवती दिखाई पड़ी, तब जब आवश्यक्ता होती थी, तब यह उसे बंधी प्रणाली से हट कर, अपनी नई प्रणाली पर ले जाते थी, भासा की पूर्व अर्जित सक्दी से ही, काम ना चला कर, इन्होंने उसे अपने और से नई सक्ति प्रदान की, घना नंद ज इन उन विरले कवियों में हैं, जो भासा की व्यंजक्ता बढ़ाते हैं, अपनी भावनाओं के अनूठे रूप रंग की व्यंजना के लिए भासा का ऐसा बेधड़क प्रयोग करने वाला हिंदी के पुराने कवियों में कोई दूसरा नहीं हुआ, भासा के लक्षक और व् और हिंदी कंपी हो ने उसके बीतर बहुत ही काम पैर बढ़ाया, एक धनान नदी है, ऐसे कभी हुए है, जनों ने इस चेत्र में अच्छी दौर लगाई करमागिकशकेना के चेत्रित में अच्छी दौर लगाई, ध्यान रखिएगा, लाक्षणिक मोति मत्त और प्रयोग वैचित्र की जो छटाइन में दिखाई पड़ी है, खेद है कि वो फिर पूने दो वर्स पीछे जाकर आधुनिक काल के उत्तरार्द में अर्थार बर्तमान काल की नूतन का विधारा में ही अभी बेंजनाबाद के प्रभाओं में कुछ विदेशी रंग लेका कड़ा है, ठी लोग वैचित्र दिखाने के लिए कुछ नीजे पंक्तियां उद्दत हैं, अर्सानी के गही वैबानी कची सरसानी सो आनी निहोरत हैं, हवे है सोई घरी भाग उखारी घन आनंद, माफ करियेगा, हवे है सोई घरी भाग उखरी आनंद घन, सुरस बरस लाल देखाऊं हरी हमें, खुले भागे वाली घड़ी इसमें विसेश पर ही आये है, अब इसमें इनोंने बहुत सारे उधारण दिये हैं, इसको आप देख लीजेगा, इनों धारणों से कभी की चुबती हुई वचन वक्र का पूरी पूरी चलती है, कहने की आवश्यक्ता नहीं है, कि कभी की उखती ने वक्र पत फिर दे के वेगी के कारण पकता है, खाव कस रोज जिस प्रकार टकरा टकरा करता हैं, बक्रोती के छीटे फेकता है, उसी प्रकार भासा के स्निक्द सरल और चलते प्रवाह के रूप में भी प्रकट होता है, ऐसे इस्तलों पर अत्यात चलती और प्रांजल रजभासा की रमणियता दिखाई पड़ती है, कान परे पहुतायत में इकलैन की बेदन जानो कहा तुम, हो मन मोहन मोहन कहुना, बिथा बिन नैन के मानो कहा तुम, ठीक है, इसके बाद इनके बहुत सारे पद्दे दिये हुए हैं, पद्दे आप देखेगा, इसी प्रकार सरल रचनों में कहीं-कहीं नाद व्यंजना की भी बड़ी व्यड़ी अनूठी है, देखीजिए, एरे भी रपौन तेरो सबय और गौन वारी, तोसों को और कौन मने धर को ही बानी दे, जगत के प्रान ओचे बड़े के को समान घन, आनंद निधान सुखदान दुखी आनी दे, उपर के कवित के दूसरे चरण में आए हुए आनंद निधान सुखदान दुखी आनी दे में, ब्रतंग की ध्वनी का बड़ा की सुन्दर अनुकरण, उप्ति के अर्थ गर्वत्व भी घना नंद की का स्वतंत्र और सावलंबी होता था, बिहारी के दूहों के समान, सहित्य की रूडियों जैसे नायका भेद पर आश्रित नहीं होता था, कोई भी साधहरण मनेश से उसको समझ सकता था, धना नंद के उक्तियां वही समझ सकता था, जो रूडियां जानता हूँ, पर इनके साथ ऐसा नहीं था, उक्तियों के सांगो पांग योजना का या अन्विती इनकी निराली होती थी, कुछ उधारण देखियें, पूरण प्रेम को मंत्र महापन जामधी सोधी सुधारी है लेक्यों, तानी के चार चरित्र बिचित्रनीयों, पच्ची के रचिराखी भी सेक्यों, अब आगे बहुत सारे उधारण हैं, आप उधारण देख लें, इस अंतिन सबये के प्रथम चरण में कभी ने पहुत सूच मुकॉसल दिखाया है, मुर्य चाहनी और तकी मोरनी से ये व्यक्त किया है, कि एक बार नाइका ने नायक क्यों मुड़ कर देखा, फिर देख कर मुड़ गई और अपना रस्ता पकड़ लिया, देख कर जब मुड़े, तक नाइका का मन उनकी और इस प्रकार ढ़ल पड़ा, जैसे पानी नारी में ढ़ल जाता है, कठी के बल देकर प्यारे नाइका के मन में दूबने का भे निकल गया, घनानंद के ये तो सबये बहुत प्रसित हैं, इनको देख लिजिए, परकारज देख को धारे फिरो, परजन जधा रथ रहा, वे दरसो, निदी नीर सुधा के समान करो, सबही बिंदी सुदरता सरसो, घनानंद जीवन दायक हो, कभी मेरी वो पीर ही ये परसो, कभा हूँ वा विसासी सुजान के आंगन में असुवान को ले बरसो, और ये तो बहुत ज़्यादा पूछा भी जाता है, और आपको भी पता होगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये पंगिया, आती सूधो सनेह कुमारग है, जहां नेकु सायापन बाक नहीं, ताहा सांच एक चले, तजी अपनो आप नपो, जिजिके का पटी सो निसात नहीं, घन आनन्द प्यारे सुजाने सुनो, इत एक ते दूसरो आख नहीं, तुम कौन सी पार्टी पड़े हो लला, मन लेहूं पर देहूं छटा कर ले, मुझे भी बहुत पसंद है, ये पंग्तियां विरलीला से हैं, सलोने स्याम प्यारे क्यों ना आवो, कहां हो जू, कहां हो जू, कहां हो, रहो किन प्यारे ने, प्यारे ने आगे, सजन हित्माने के ऐसी न कीचिए, तेक है, रस निदी, आप रस निदी के बारे में हम अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे, उन्दीस फिनिट का वीडियो हो चुका है, फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, आप लोगी बोर हो जाते होंगे, सुनते सुनते, मैं एक बात कहना चाहूंगी, कि वीडियो सारे आपको इंपॉर्टेंट हो या ना हो, वीडियो जरूर आप एक बार सुन लीजिएगा, जब कोई चीज आप थोड़ा सा उतार चड़ाओ के साथ सुन लेते हैं ना, तो वो दिमाग में कहीं न कहीं रुक जाती है, किताब को पढ़ाओ ये, आप किताब को आप साथ से पांच बार पढ़के देख लीजिए, आपके दिमाग से जरूर फिर भी निकलेगा, और वीडियो को आप एक से दो बार सुनेंगे, तो फिर भी कुछ परसंट चीज़ें आपके दिमाग में रुकेंगी, ये ऐसा मुझे पूरा अनुमान है, तो अगर आप आस्ताव में त्यारी करना चाहते हैं, तो स्किप मत करिएगा, पूरी चीज़ों को अच्छे से ध्यान से सुन लीजिएगा, क्योंकि कई बार ऐसी बहुत सारी चीज़ें हम सुनने में अपने दिमाग में रख सकते हैं, जो अगर आ गई, तो हम कर पाएंगे और रटने के ज़रूरत नहीं आसी चीज़ों को, कर दो